Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज बनाएँगे delhi style एकदम मज़ेदार सा छोला और मैंने घी का इसमें तड़का दिया था, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो please like share and subscribe ज़रूर करना। तो यहाँ पे मैंने जो ओवरनाइट जो है ये छोला भिगो के रख दिया था, सफ़ेद वाला या काबुली चने जो होते हैं, और इसको अब कुकर में मैंने डाल लिया था। और उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जो है नमक ऐड किया था और नमक ऐड करने के बाद इसमें मैंने कोई सोडा वगैरह नहीं डाला है। आ, मैंने क्योंकि अच्छे से हमारे जो चने थे बहुत अच्छे से सोख हो गए थे। तो उसके बाद मैंने कुकर का ढक्कन जो है बंद कर दिया था और इसको मैंने दो विसल तेज़ आंच पे और पंद्रह मिनट मैंने इसको स्लो आंच पे पकाया था, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो छोले हमारे उबल गए थे। तो यहाँ अब एक प्योरी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक लिया था मैंने और थोड़ा सा मैंने लहसुन लिया था। आप चाहो तो लहसुन नहीं खाते तो अवॉइड कर सकते हो। और इसका मैंने एक अच्छा सा फाइन जो है पेस्ट बना लिया। और इसमें मैंने लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, लाल मिर्च और तेज़पत्ता लिया है, जितने खड़े मसाले होते हैं वो सब। और इसके बाद मैंने इसमें ज़ीरा ऐड किया था और फिर जो है थोड़ा सा मैंने तड़के के लिए प्याज भी यूज़ किया है। अब इसको थोड़ा सा दो तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे जब तक कि जो हमारी प्याज है वो अच्छे से ब्राउन ना हो जाए। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि किसको किसको जो छोले खाने बहुत ज़्यादा पसंद है और कहाँ से देख रहे हो, प्लीज़ ज़रूर बताना। उसके बाद जो जो प्यूरी बनाई थी उसको डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इससे पहले मैंने जो है मटर के जो छोले थे वो भी बनाया, तो मैं लिंक दे दूँगी, आप देखिएगा। उसके बाद मैंने इसमें जो मसाले होते हैं नॉर्मल वो डाले हैं, गरम मसाला डाला था, नमक, हल्दी, ये घर का मसाला था होममेड, वो आपको मैं दे दूँगी, देखिएगा वीडियो। और उसके बाद भुना हुआ जीरा और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अब तब तक पकाएँगे जब तक ये हमारा मसाला अच्छे से भुन ना जाए, मतलब जब तक अच्छे से तेल ना छोड़ने लगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से तेल जो है किनारे से छोड़ने लगा था। तो ये मैंने जो उबले हुए हमने उबाल के रखे थे चने वो डाल दिए। और डालने के बाद अब इसको हमको बॉयल, मतलब इसको अच्छे से बॉयल करेंगे, मतलब उबालेंगे कम से कम दस मिनट तक। और इसमें मैंने बाद में थोड़ा सा और पानी ऐड किया था। ग्रेवी आपके ऊपर है, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा पानी डालो, कम चाहिए तो कम पानी भी आप डाल सकते हो। और ये देखिए मैंने इसको दस नहीं पंद्रह मिनट तक मैंने इसको उबाल लगाया था अच्छे से और ऐसे ढक के उबाल देंगे। और ये देखिए उबलने लगा था, तो मुझे इतनी ग्रेवी चाहिए थी। और जब ये इस तरीके से हो जाए पंद्रह बाद, तो मैंने थोड़े थोड़े जो मसल दिए थे चने, ताकि थोड़ी सी ग्रेवी और गाढ़ी हो जाए। और आपको और ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़े से आलू भी डाल सकते हो इसमें, बट मैंने इसमें आलू नहीं डाला, प्योर एकदम जो चना का ही है वो छोला बनाया। उसके बाद मैंने घी लिया है, उसमें मैंने जीरा डाला है। उसके बाद मैंने इसमें घिस के अदरक डाला था और हरी मिर्च डाली थी। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद मैंने थोड़ा सा जो हींग होता है वो डाला है और इन सबको अच्छे से जो मिक्स कर लेंगे। और हाँ, ये हमारा एकदम मज़ेदार से ऊपर से जाने के लिए तड़का तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, मतलब ये कह सकते हैं पूरे छोले की जान है ये। तो ये आप ज़रूर ट्राई करिएगा। उसके बाद मैंने कुछ जो है अदरक लंबी लंबी कट कर ली थी वो डाला है और ऊपर से फिर थोड़ी सी हरी मिर्च डाली है। और ये हमारा धनिया और ये एकदम बढ़िया मज़ेदार जो है बन के तैयार हो गया है। बढ़िया एकदम टेस्टी delhi style छोले। मैंने इसमें जो है चाय पत्ती के पानी में मैंने इसको नहीं बॉईल किया था मतलब जो चाय पत्ती थोड़ा सा ऐड करते हैं तो मुझे वाले इतने अच्छे नहीं लगे तो आप चाहो तो उसमें भी कर सकते हो। और ये चावल के साथ मैंने सर्व किया था, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार बने थे तो सारे स्टेप को फॉलो करिएगा। Thank you.